C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-9, Parimeya Sankhyaein, पृष्ठ 193। 9.5 एक Sankhya Rekha पर Parimeya Sankhyaein. आप यह जानते हैं कि एक Sankhya Rekha पर पूर्णांकों को किस प्रकार निरूपित किया जाता है। आइए ऐसी ही एक Sankhya Rekha खींचें। यहाँ एक Sankhya Rekha दी गई है जिसमें माइनस चार से शून्य से होते हुए चार तक के अंक हैं। शून्य के दाईं ओर के बिंदुओं को प्लस चिन्ह से व्यक्त करते हैं और ये धनात्मक पूर्णांक दर्शाते हैं। शून्य से बाईं ओर के बिंदुओं को माइनस चिन्ह से व्यक्त करते हैं और ये ऋणात्मक पूर्णांक दर्शाते हैं। Sankhya Rekha पर भिन्नों के निरूपण से भी आप परिचित हैं। आइए अब देखें कि Parimeya Sankhyaein Sankhya Rekha पर किस प्रकार निरूपित की जा सकती हैं। आइए Sankhya Rekha पर संख्या माइनस एक बटा दो को निरूपित करें। जैसा कि धनात्मक पूर्णांकों की स्थिति में किया गया था, धनात्मक परिमेय संख्याओं को शून्य के दाईं ओर अंकित किया जाएगा तथा ऋणात्मक परिमेय संख्याओं को शून्य के बाईं ओर अंकित किया जाएगा। शून्य के किस ओर आप माइनस एक बटा दो को अंकित करेंगे? ऋणात्मक परिमेय संख्या होने के कारण इसे शून्य के बाईं ओर अंकित किया जाएगा। आप जानते हैं कि Sankhya Rekha पर पूर्णांकों को अंकित करते समय उत्तरोत्तर पूर्णांकों को समान अंतरालों पर अंकित किया जाता है। साथ ही संख्याओं एक और माइनस एक का युग्म संख्या शून्य से समदूरस्थ हैं। इसी प्रकार दो और माइनस दो तथा तीन और माइनस तीन भी समदूरस्थ हैं। इसी प्रकार Parimeya Sankhyaein एक बटा दो और माइनस एक बटा दो भी शून्य से समदूरस्थ होंगी। हम जानते हैं कि परिमेय संख्या एक बटा दो को किस प्रकार Sankhya Rekha पर अंकित किया जाता है। यह उस बिंदु पर अंकित किया जाता है जो शून्य और एक से बराबर दूरी यानी ठीक बीच में पर है। पृष्ठ एक सौ चौरानवे, अर्थात शून्य और एक की आधी दूरी पर है। इसलिए माइनस एक बटा दो को शून्य और माइनस एक की आधी दूरी पर अंकित किया जाएगा। यहाँ एक Sankhya Rekha पर इसे दर्शाया गया है।
हम जानते हैं कि तीन बटा दो को Sankhya Rekha पर किस प्रकार अंकित किया जाता है। इसे शून्य के दाईं ओर एक और दो के बीच में आधी दूरी पर अंकित किया जाता है। आइए अब Sankhya Rekha पर माइनस तीन बटा दो को अंकित करें। यह शून्य के बाईं ओर उतनी ही दूरी पर अंकित होगा जितनी दूरी शून्य और तीन बटा दो के बीच है। घटते हुए क्रम में माइनस एक बटा दो, माइनस दो बटा दो यानी माइनस एक, माइनस तीन बटा दो, माइनस चार बटा दो यानी माइनस दो इत्यादि प्राप्त हैं। इससे यह प्रदर्शित होता है कि माइनस तीन बटा दो संख्याओं माइनस एक और माइनस दो के बीच में आधी दूरी पर स्थित या अंकित होगा। यहाँ एक Sankhya Rekha पर यह दर्शाया गया है। इसी प्रकार माइनस पाँच बटा दो और माइनस सात बटा दो को Sankhya Rekha पर अंकित कीजिए। इसी प्रकार माइनस एक बटा तीन Sankhya Rekha पर शून्य के बाईं ओर शून्य से उतनी ही दूरी पर होगी जितनी कि एक बटा तीन शून्य से दाईं ओर है। अतः जैसा कि ऊपर किया गया है, माइनस एक बटा तीन को Sankhya Rekha पर निरूपित किया जा सकता है। एक बार हमें माइनस एक बटा तीन को Sankhya Rekha पर निरूपित करना आ जाए तो हम माइनस दो बटा तीन, माइनस चार बटा तीन, माइनस पाँच बटा तीन इत्यादि को Sankhya Rekha पर निरूपित कर सकते हैं। विभिन्न हरों वाली अन्य परिमेय संख्याओं को भी इसी प्रकार Sankhya Rekha पर निरूपित किया जा सकता है। नौ दशमलव छह Manak roop में परिमेय संख्याएँ। निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को देखिए। तीन बटा पाँच, माइनस पाँच बटा आठ, दो बटा सात, माइनस सात बटा ग्यारह है। पृष्ठ एक सौ पिचानवे। इन सभी परिमेय संख्याओं के हर धनात्मक पूर्णांक हैं तथा अंश और हरों के बीच में केवल एक सार्वगुणनखंड यानी कॉमन फैक्टर है। साथ ही ऋणात्मक चिन्ह यानी माइनस केवल अंश में ही स्थित है। ऐसी परिमेय संख्याओं को Manak roop यानी स्टैंडर्ड फॉर्म में व्यक्त की गई परिमेय संख्याएँ कहा जाता है।
एक परिमेय संख्या मानक रूप में व्यक्त की हुई कही जाती है यदि उसका हर धनात्मक पूर्णांक हो तथा उसके अंश और हर में एक के अतिरिक्त कोई सार्वगुणनखंड न हो। यदि कोई परिमेय संख्या मानक रूप में नहीं है तो उसे उसके मानक रूप में व्यक्त किया जा सकता है। स्मरण कीजिए कि भिन्नों को उनके न्यूनतम रूपों में व्यक्त करने के लिए हमने उनके अंशों और हरों को एक ही शून्येतर पूर्णांक से भाग दिया था। हम इसी विधि का प्रयोग परिमेय संख्याओं को उनके मानक रूपों में व्यक्त करने में करेंगे। उदाहरण एक, माइनस पैंतालीस बटा तीस को मानक रूप में व्यक्त कीजिए। हल हमें प्राप्त है माइनस पैंतालीस बटा तीस बराबर माइनस पैंतालीस भाग तीन बटा तीस भाग तीन बराबर माइनस पंद्रह बटा दस बराबर माइनस पंद्रह भाग पाँच बटा दस भाग पाँच बराबर माइनस तीन बटा दो। हमें दो बार भाग देना पड़ा, पहली बार तीन से और फिर पाँच से। इसे निम्नलिखित प्रकार से भी किया जा सकता था। माइनस पैंतालीस बटा तीस बराबर माइनस पैंतालीस भाग पंद्रह बटा तीस भाग पंद्रह बराबर माइनस तीन बटा दो। इस उदाहरण में देखिए कि पंद्रह संख्याओं पैंतालीस और तीस का म स है। इस प्रकार एक परिमेय संख्या को मानक रूप में व्यक्त करने के लिए हम उसके अंश और हर को उनके म स से ऋण चिन्ह पर बिना कोई ध्यान दिए यदि कोई हो भाग देते हैं। ऋण चिन्ह पर ध्यान न देने का कारण हम अगली कक्षाओं में पढ़ेंगे। यदि हर में ऋणात्मक चिन्ह है तो माइनस म स से भाग दीजिए। उदाहरण दो, मानक रूप में बदलिए। एक, छत्तीस बटा माइनस चौबीस, दो, माइनस तीन बटा माइनस पंद्रह। हल एक, छत्तीस और चौबीस का म स बारह है, अतः मानक रूप अंश और हर को माइनस बारह से भाग देने पर प्राप्त होगा। इस प्रकार छत्तीस बटा माइनस चौबीस बराबर छत्तीस भाग माइनस बारह बटा माइनस चौबीस भाग माइनस बारह बराबर माइनस तीन बटा दो। दो, तीन और पंद्रह का म स तीन है। इस प्रकार माइनस तीन बटा माइनस पंद्रह बराबर माइनस तीन भाग माइनस तीन बटा माइनस पंद्रह भाग माइनस तीन बराबर एक बटा पाँच।
पृष्ठ एक सौ छियानवे। प्रयास कीजिए। Manak roop ज्ञात कीजिए। एक माइनस अठारह बटा पैंतालीस, दो माइनस बारह बटा अठारह। नौ दशमलव सात। परिमेय संख्याओं की तुलना। हम यह जानते हैं कि दो पूर्णांकों या दो भिन्नों की तुलना किस प्रकार की जाती है तथा यह भी कि इनमें कौन बड़ा है और कौन छोटा। आइए अब देखें कि दो परिमेय संख्याओं की तुलना किस प्रकार की जा सकती है। दो बटा तीन और पाँच बटा सात जैसी दो Dhanatmak परिमेय संख्याओं की तुलना ठीक उसी प्रकार की जा सकती है जैसा कि हम भिन्नों की स्थिति के लिए पहले पढ़ चुके हैं। मेरी ने दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं माइनस एक बटा दो और माइनस एक बटा पाँच की तुलना Sankhya Rekha का प्रयोग करते हुए की। उसे ज्ञात था कि दो पूर्णांकों में वह पूर्णांक बड़ा था जो दूसरे पूर्णांक के दाईं ओर स्थित था। उदाहरणार्थ, Sankhya Rekha पर पूर्णांक पाँच पूर्णांक दो के दाईं ओर स्थित है तथा पाँच दो से बड़ा है। Sankhya Rekha पर पूर्णांक माइनस दो पूर्णांक माइनस पाँच के दाईं ओर स्थित है तथा माइनस दो माइनस पाँच से बड़ा है। उसने इस विधि का प्रयोग परिमेय संख्याओं के लिए भी किया। उसे पता था कि Sankhya Rekha पर परिमेय संख्याओं को किस प्रकार अंकित यानी निरूपित किया जाता है। उसने माइनस एक बटा दो और माइनस एक बटा पाँच को नीचे दर्शाए अनुसार अंकित किया। यहाँ एक Sankhya Rekha पर ये दोनों अंक अंकित किए गए हैं। माइनस एक बटा दो बराबर माइनस पाँच बटा दस, माइनस एक बटा पाँच बराबर माइनस दो बटा दस। क्या उसने दोनों बिंदु सही प्रकार से अंकित किए हैं? उसने कैसे और क्यों माइनस एक बटा दो को माइनस पाँच बटा दस तथा माइनस एक बटा पाँच को माइनस दो बटा दस में बदला? उसे ज्ञात हुआ कि परिमेय संख्या माइनस एक बटा पाँच परिमेय संख्या माइनस एक बटा दो के दाईं ओर स्थित है। इस प्रकार माइनस एक बटा पाँच माइनस एक बटा दो से बड़ा है या माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा पाँच से छोटा है। क्या आप माइनस तीन बटा चार और माइनस दो बटा तीन की तथा माइनस एक बटा तीन और माइनस एक बटा पाँच की तुलना कर सकते हैं?
हम भिन्नों के अपने अध्ययन से यह जानते हैं कि एक बटा पाँच एक बटा दो से छोटा है। साथ ही मेरी ने माइनस एक बटा दो और माइनस एक बटा पाँच के लिए क्या प्राप्त किया? क्या यह इसका ठीक विपरीत नहीं था? पृष्ठ एक सौ सत्तानवे। आप देखते हैं कि एक बटा दो एक बटा पाँच से बड़ा है, परंतु माइनस एक बटा दो माइनस एक बटा पाँच से छोटा है। क्या आप माइनस तीन बटा चार और माइनस दो बटा तीन तथा माइनस एक बटा दो और माइनस एक बटा पाँच के लिए भी इसी प्रकार का परिणाम देखते हैं? मेरी को याद आता है कि उसने पूर्णांकों में पढ़ा था कि चार तीन से बड़ा है, परंतु माइनस चार माइनस तीन से छोटा है, पाँच दो से बड़ा है, परंतु माइनस पाँच माइनस दो से छोटा है, इत्यादि। ऋणात्मक परिमेय संख्याओं के युग्मों की स्थिति भी ठीक इसी प्रकार है। दो ऋणात्मक परिमेय संख्याओं की तुलना करने के लिए हम उनकी तुलना उनके चिन्हों को छोड़ते हुए करते हैं और बाद में असमिका यानी इनइक्वालिटी के चिन्ह को उल्टा कर यानी बदल देते हैं। उदाहरणार्थ माइनस सात बटा पाँच और माइनस पाँच बटा तीन की तुलना करने के लिए पहले हम सात बटा पाँच और पाँच बटा तीन की तुलना करते हैं। हमें सात बटा पाँच पाँच बटा तीन से छोटा प्राप्त होता है और इससे हम निष्कर्ष निकालते हैं कि माइनस सात बटा पाँच माइनस पाँच बटा तीन से बड़ा है। ऐसे पाँच युग्म और लीजिए और फिर उनकी तुलना कीजिए। कौन बड़ा है, माइनस तीन बटा आठ या माइनस दो बटा सात, माइनस चार बटा तीन या माइनस तीन बटा दो? एक ऋणात्मक और धनात्मक परिमेय संख्या की तुलना सुस्पष्ट है। Sankhya Rekha पर एक ऋणात्मक परिमेय संख्या शून्य के बाईं ओर स्थित होती है तथा एक धनात्मक परिमेय संख्या शून्य के दाईं ओर स्थित होती है। अतः एक ऋणात्मक परिमेय संख्या सदैव एक धनात्मक परिमेय संख्या से छोटी होती है। इस प्रकार माइनस दो बटा सात एक बटा दो से छोटा है। परिमेय संख्याओं माइनस तीन बटा माइनस पाँच और माइनस दो बटा माइनस सात की तुलना करने के लिए पहले उन्हें Manak roop में बदलिए और फिर उनकी तुलना कीजिए। उदाहरण तीन, क्या चार बटा माइनस नौ और माइनस सोलह बटा छत्तीस एक ही परिमेय संख्या को निरूपित करते हैं?
हल, हाँ, क्योंकि चार बटा माइनस नौ बराबर चार गुणा माइनस चार बटा माइनस नौ गुणा माइनस चार बराबर माइनस सोलह बटा छत्तीस या माइनस सोलह बटा छत्तीस बराबर माइनस सोलह भाग माइनस चार बटा छत्तीस भाग माइनस चार बराबर चार बटा माइनस नौ है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.